Hello guys, this is Comrade Academy और मैं फिर से आप लोग के समक्ष हाजिर हूँ। Counseling psychology जो कि पेपर है मास्टर्स में IGNOU वालों के, उनका जो थर्ड पेपर है यानी कि MPC 23 intervention in counselling, उसका पेपर में उसका गेस कह सकते हो या फिर इम्पोर्टेंट टॉपिक है, क्वेश्चन है जो मैंने एनालिसिस किया है वो अभी मैं बताने जा रहा हूँ। खैर, बताने से पहले मैं इतना कहना चाहता हूँ कि, कि आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि आगे आने वाले जो भी अपडेट हों वो आपको मिल सके, और इसे शेयर कर दें ताकि इससे बाकी लोगों को भी फ़ायदा हो जाए। तो हम लोग देरी ना करते हुए और आगे बढ़ते हैं। हाँ, एक और चीज़, एग्ज़ामिनेशन जब होंगी तो वहाँ पर मुश्किल से आपको 27 पेज मिलेंगे और वो स्टार्ट होगा पेज नंबर 3 से। तो आप लोग ध्यान से सारा अरेंजमेंट कर लेना कि 2 घंटे का पेपर है, हमें ध्यान रखिएगा, क्योंकि अब आज मेरी कुछ रिपोर्ट लगी थी जहाँ पर कुछ बच्चे थे वो, वो उनको लग रहा था कि 3 घंटे का पेपर है और वो दो, और वो जब 2 घंटा हो गया तो उनका बहुत सारे क्वेश्चन छूट चुके हैं। तो ये 2 घंटे का ही पेपर साइकोलॉजी के हैं, तो आप लोग अच्छे से इसको लिख लीजिएगा और सारे चीज़ों को देख लीजिएगा, टाइम मैनेजमेंट कर लीजिएगा। खैर, अब हम लोग आते हैं, आगे बढ़ते हैं कि क्वेश्चन हमारे क्या थे। तो क्वेश्चन ये पहला जो क्वेश्चन है ये है आपका discuss the nature of learning disability and the technique for the helping the children with the learning disability. तो लर्निंग डिसेबिलिटी जो है ये लगातार पूछे जा रहे हैं। मैंने previous year के दिसंबर, दिसंबर 2020 के क्वेश्चन तो मुझे नहीं मिले, लेकिन उससे पहले जो भी क्वेश्चन मिले हैं, जून, जून 20 में ये पूछा है, उसके पहले भी पूछा है, तो ये 3 से 4 बार रिपीटेड है। और तो इस, इसके जितने भी होंगे आपको इस क्या क्या इसके अप्रोचेज हैं, बाकी चीज़ ये देख लीजिएगा। बाकी आते हैं तो define the cognitive behaviour modification. तो इसमें कॉग्निटिव बिहेवियर मॉडिफिकेशन इसको अच्छे से देख लीजिएगा। Explain the self management technique in, in this context. तो ये क्वेश्चन भी पूछा हुआ है, ये जून का क्वेश्चन है। और उसके बाद चलते हैं तो अगला है डिफाइन साइकोडायनेमिक। देखिए साइकोडायनेमिक हम लोग जब भी काउंसलिंग या हम लोग पढ़ रहे हैं, कुछ भी क्लिनिकल भी पढ़ रहे होंगे, तो सभी में साइकोडायनेमिक लगातार पूछा जा रहा है, तो इसके बारे में देख लीजिएगा ज़रूर। ये बाकी पेपर में भी बाकायदा ये क्वेश्चन सेम है, तो देख लीजिएगा। तो explain the meaning of psychodynamic counselling ये भी है, ठीक। तो उसके बाद है describe the symptoms, causes, technique for the helping children with ADHD and ASD। ठीक है, कभी ए ADHD पूछा है तो कभी ASD पूछा है, तो इस तो ये दोनों अलग अलग होंगे, तो इसको अच्छे से कर लीजिएगा। दोनों, दोनों का कभी ADHD का सिम्टम्स कॉजेज पूछा है, कभी टेक्निक पूछा है, तो ये जरूर देख लीजिएगा किस तरह से इसको डील किया जाता है, इस किस तरह से इसको काउंसलिंग किया जाता है।
आगे describe the process in group and family counselling. इसका मतलब ग्रुप थेरेपी अलग हो गया और फैमिली अलग हो गया। कभी-कभी दोनों को मिला के भी पूछ रहा है, तो साथ-साथ ग्रुप एंड फैमिली काउंसलिंग कहिए या फिर ग्रुप थेरेपी और फैमिली थेरेपी कहिए, तो ये पूछा जा रहा है। तो ग्रुप थेरेपी कर लीजिएगा, उसके सारे अप्रोचेस हैं, कैसे प्रोसेस है, उसका स्टेप है और उसके अंदर क्या-क्या इंक्लूड करते हैं। फैमिली थेरेपी भी उनके अंदर कौन-कौन से अप्रोचेज लेते हैं हम लोग, क्या गोल होती हैं उनकी और किस तरह से उसको इस्टेब्लिश करते हैं। तो ये सब सारी चीज़ें हम लोग एक बार देख लीजिएगा शॉर्ट में, और चार से पाँच पेज का आंसर हमें तैयार करना है। जहाँ भी जैसे कि इसमें describe the process in group and family बोल रहा है, तो दैट मीन्स अगर ये आपका दस नंबर का क्वेश्चन है तो पाँच पाँच करके होगा, यानी कि पाँच नंबर इस पे पाँच नंबर उस पे, तो दोनों पे बराबर फोकस देना होगा। अगर आप ये सोचेंगे कि सिर्फ एक को लिख लिख के निकल जाए तो नहीं होगा। वेटेज हैं इस मार्क्स के, के क्वेश्चन में बाकायदा थ्री प्लस सेवन या फिर फाइव प्लस सेवन ऐसे करके कुछ दे देते हैं। Discuss the area of application technique stage of C B T cognitive behaviour therapy. And इसमें बेसिकली जो बेक की थ्योरी है, कॉग्निटिव बिहेवियर थेरेपी में जो बेक ने थ्योरी दी है, तो बेक के अप्रोचेस को इसमें पूछा गया है, बेक के क्या थॉट्स थे तो वो पूछा जाता है बहुत बार। तो बहुत बार आपको सी बी टी ना बोलकर सीधा बेक बोल देगा कि describe the Beck thought on behaviour cognitive cognitive therapy, इस तरह से क्वेश्चन देता है, तो देख लीजिएगा इसको। बाकी शॉर्ट टर्म काउंसलिंग होगा, शॉर्ट टर्म काउंसलिंग बोलिए फिर शॉर्ट टर्म थेरेपी बोलिए, बात वही है, तो इसको देख लेना है। Discuss the stages stages object relation theory है, technique for of couple counselling. Couple counselling में जो अप्रोचेस है उसको भी देख लीजिएगा, जैसे साइकोडायनेमिक अप्रोच है हम लोग अपनाते हैं उसमें, तो ये सब भी। बाकी इसमें टेक्निक क्या क्या अपना रहे हैं, स्टेजेस क्या क्या हैं, और ऑब्जेक्ट रिलेशन थ्योरी भी देख लीजिएगा, ठीक। उसके बाद ग्रुप में आते हैं तो ग्रुप थेरेपी जब पढ़ेंगे तो ग्रुप्स के बहुत सारे टाइप है, जिसमें से टी ग्रुप है जो शॉर्ट नोट्स में पूछ रहा है, तो ग्रुप के बाकी टाइप्स भी देख लीजिएगा। देन है discuss the important feature and stage of stages of interpersonal psychology counselling. तो इंटरपर्सनल साइकोलॉजी, इंटरपर्सनल काउंसलिंग जो है, क्योंकि देखिए साइकोलॉजी इसलिए बोल दे रहा हूँ क्योंकि मैं मेरा क्लिनिकल सब्जेक्ट है और उसमें इंटरपर्सनल साइकोलॉजी लिखा होता है, जिस कारण से मुझे बार बार कौन साइकोलॉजी बोल दे रहा हूँ। तो इंटरपर्सनल काउंसलिंग जो है उसके इंपॉर्टेंट फीचर क्या है, स्टेज क्या है, और बाकी जितने भी इशू हैं उसको आप लोग अच्छे से डील कर लेना है। नेक्स्ट जो हमारा देखते हैं इलेवेंथ नंबर क्वेश्चन हम लोग का है, वो है explain the concept and approach to integration counselling and discuss the potential and limitation of integration counselling. तो इंटीग्रेशन काउंसलिंग का पोटेंशियल पूछता है, कभी इंटीग्रेटिव साइकोलॉजी भी कहा जाता है। तो ये आपको बाकी जो पेपर होगा उसमें इंटीग्रेटिव भी ये सब करके भी दिया हुआ है, वो है। बाकी उसके बाद ट्वेल्थ नंबर क्वेश्चन अगर हम लोग देखेंगे तो ये है solu-, solution focus ब्रीफ थेरेपी, ठीक है। तो इस पर क्या होता है कि सिर्फ हम लोग किसको देखते हैं तो सॉल्यूशन को ही देखा जाता है, सॉल्यूशन पे ही फोकस रहता है, प्रॉब्लम पे फोकस नहीं रहता है। तो ये देख, ये देख लेना है, ये इसका है, सॉल्यूशन पे ही फोकस रहता है। बाकी साइकोडर्मा तीन बार हम शॉर्ट नोट्स में इसको पूछ चुका है, तो मुश्किल से आपको सौ वर्ड्स में ही आंसर देना है। आगे देखें तो humanistic approach, in humanistic approach क्लाइस, ह्यूमनिस्टिक अप्रोच में ही आपका आ जाएगा क्लाइंट सेंटर थेरेपी या फिर काउंसलिंग कहिए, और एग्जिस्टेंशनल अप्रोच, ये अप्रोच भी लगातार पूछे जा रहे हैं। क्लाइंट सेंटर का और भी नाम है, जैसे कि पर्सन सेंटर थेरेपी और रोजेरियन थेरेपी, तो ये सब हैं ह्यूमनिस्टिक के अंदर ही आते हैं, तो ये लगातार पूछे जा रहे हैं। ऐसे humanistic approach and existential approach ये दोनों कंबाइन करके पूछता है और क्लाइंट अलग से पूछता है, तो इसको अच्छे से करना है। क्लाइंट वैसे मैंने जब गेस किया है तो बाकी पेपर में भी आपके क्लाइंट वाले हैं, इसमें ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होगा। बाकी हम लोग क्योंकि आप लोग काउंसलिंग से हैं तो काउंसलिंग क्या होती है, काउंसलिंग के क्या क्या है, तो ये हम लोग पहले भी हम लोग पढ़ चुके हैं। तो अब पहले भी हमारा जो पेपर होगा आपका MPC 21 शायद है, तो उसमें भी काउंसलिंग के इथिकल इशू, स्टेजेस, रिलेशन, बाकी डिफरेंस भी साइकोथेरेपी क्या है, तो वहाँ भी वो चीज़ को आप लोग पढ़ना है, यहाँ भी वही सेम चीज़ आपको पढ़ना है। तो इस चीज़ को हम लोग देखते हैं। तो इस तरह से काउंसलिंग के सारे जो हमारे टॉपिक थे तो मैंने आपको बता दिया है, तो इसको अच्छे से देख लेना कैसे कैसे लिखना है, और लिखने का स्टेप वाइज आप लोग अच्छे से कर लेना, बिल्कुल पॉइंट वाइज करना है, और वहाँ पर कोशिश करना कि काफ़ी अच्छे से लिखें। और मैंने देखो अगर आप पूरा जितने क्वेश्चन मैंने बता दिए हैं, हाँ, तो इतने तो खैर मैं गारंटी नहीं लूँगा कि सारे के सारे क्वेश्चन मैच ही कर जाएँ, लेकिन मैच कर सकते हैं, ठीक है। हाँ, एक और चीज़, आप previous year अगर क्वेश्चन आपके हाथ लग जाते हैं तो काफ़ी अच्छा होगा, उसमें से आप जून 2020 के और दिसंबर, दिसंबर 2020 के क्वेश्चन बना लेंगे तो आपका मोर देन 50% आपका सिलेबस कवर हो जाता है, क्वेश्चन वहीं से मैच कर जाते हैं मोर देन, ठीक है। अगर आप उसके पीछे 2019 के भी अगर बना लेते हो तो वही मैच कर जाएंगे। क्वेश्चन कहाँ से मिलेंगे तो मेरा telegram लिंक दिया हुआ है डिस्क्रिप्शन में, वहाँ पर जाएंगे तो वहाँ पर आपको previous year question कुछ मिल सकते हैं। मैं MPC 23 के मेरे पास है तो मैंने वहाँ पर रख दूँगा। बाकी मैंने बाकी गेस क्वेश्चन किया हुआ है, जो प्रीवियस जितने भी रिपीटेड क्वेश्चन है सारे रिपीटेड क्वेश्चन को मैंने बता दी, बता, बता रखा है, यही सब पूछता है। बाकी उसमें से कुछ अलग पूछ दिया तो भाई मैं इसकी गारंटी नहीं लूँगा, तो लेकिन आप लोग अच्छे से इसको देख लेना। इसी की तरह अलविदा, और बाकी ऑल द बेस्ट आपके एग्जामिनेशन के लिए, और आप लोग काफ़ी अच्छे से पढ़ें। अगर आप लोग इसका स्क्रीनशॉट लेना चाहें तो ले सकते हैं, ठीक है। और बाकी इसके previous year question आप लोग इसको बना लेना अच्छे से, तो आप लोग देख लो इसको सारे क्वेश्चंस को। ओके, तो अब मैं इसी के साथ मैं रखता हूँ, बाय, थैंक यू।